दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप लोगों का मेरे एक और ब्लॉग वीडियो में। तो देखिए दोस्तों, मैंने इसमें, इस केक में vanilla sponge, strawberry crush add कर दिया है और ऊपर से भी वेनिला व्हिपिंग क्रीम से कवरिंग कर रहा हूँ केक का। तो देखिए आप लोगों को ये वीडियो आप लोग लास्ट तक देखिएगा और बहुत ही अच्छा केक देखने को मिलेगा। अगर आप लोग केक बनाना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं तो सीख भी सकते हैं। मैं स्टेप टू स्टेप जानकारी देता रहूँगा, आप लोगों को बताता रहूँगा कहाँ पे क्या यूज़ किया है। तो यहाँ पे देखिए मैंने कवरिंग कर रहा हूँ मैं स्केल से और वेनिला व्हिपिंग क्रीम है ये। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से इसको कवर कर लिया है और फिनिशिंग कर रहा हूँ क्रीम पे। तो ये देखिए हो चुका है और ऊपर से थोड़ा थोड़ा जो क्रीम ज़्यादा हो जाती है उसको पूरा केक को बराबर कर दिया है और स्केल से पूरा केक बराबर करके अच्छे से इसको थोड़ा सा क्रीम को कट करेंगे किनारे से और पूरा कंघी से बराबर करके अच्छे से पूरा केक डेकोरेट करेंगे और बहुत ही अच्छा लगेगा केक। लास्ट में आप लोग जब देखेंगे तो केक बहुत ही अच्छा लगेगा और वीडियो में एंड तक बने रहें ताकि आप लोगों को पूरा जानकारी मिले और आप लोग भी केक बनाना चाहते हैं अगर तो सीख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने स्केल से थोड़ा थोड़ा करके कट कर दिया है, सारी सारी क्रीम किनारे किनारे कट कर दी है, ये देखिए। और बहुत ही अच्छा, बहुत ही प्यारा केक लग रहा है, आप लोग एक बार ज़रूर देखें। ये देखिए और कवर हो चुका है केक। यहाँ पे थोड़ा सा क्रीम को मैंने निकाल लिया है और यहाँ पे मैंने स्पंज लगाया नहीं था पहले, लेकिन कवरिंग करने के टाइम क्रीम को चढ़ा दिया था, लेकिन क्रीम थोड़ी सी निकाल लिया है इसलिए कि इस छः नंबर केक दिखना चाहिए, सिक्स नंबर का केक था ये। केक जिसका है वो एक बच्चे का है, तो वो हर मंथ में उसका केक बनता है, one month, two month, three month, अब ये सिक्स मंथ का हो चुका है बच्चा, तो इसलिए उसका सिक्स नंबर केक ये बन रहा है। तो इसलिए दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहें और केक पूरा केक बनते हुए आप लोग देखिए। और इसको मैं रेड ग्लेज से बनाऊंगा, स्ट्रॉबेरी है ये केक ना, इसलिए रेड रहेगा ये। यहाँ पे मैंने अच्छे से केक को कवर कर लिया था और इस पर फाउंडेंट के गुड्डे भी लगने हैं, लेकिन उस पर मैंने लगाए नहीं थे क्योंकि ये ग्लेज पे केक था, इसलिए ये गुड्डे रुकते नहीं हैं, वो गिर जाते हैं, इसलिए मैंने गुड्डे अलग लगा बना के रख दिए हैं। तो वो आप लोगों को इस वीडियो में मैं नहीं दिखा पाऊँगा, लेकिन केक बहुत ही अच्छा लगा था, बना था और कस्टमर भी बोला था बहुत ही अच्छा लगा है। यहाँ पे देखिए पूरा केक को बटर पेपर से मैंने केक की जो साइड होती है उसको भी फिनिशिंग कर दिया है और केक बहुत ही अच्छा, बहुत ये देखिए मैं रेड ग्लेज, strovery ग्लेज है ये, इसको मैं ऊपर से लगा दिया है और स्केल से पूरा अभी बराबर करेंगे ग्लेज को। तो बहुत ही अच्छा केक, बहुत ही शाइनिंग वाला केक ये है। देखिए कितना चमकेगा केक ये। और यहाँ पे मैंने अंदर भी जो क्रीम निकाली थी यहाँ पे, वो भी सही अच्छे से मैंने ग्लेज लगा दिया है। तो यहाँ पे साइड में मैं ग्लेज लगा रहा हूँ, वही स्ट्रॉबेरी, ये देखिए। और आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहेंगे तो आप लोग भी केक को, केक बनाना सीख सकते हैं। देख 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 कर आप लोग भी बना सकते हैं कोई। ये देखिए, और पूरा केक कवर हो चुका है यहाँ से। और अभी कंघी का थोड़ा इस्तेमाल करेंगे यहाँ पे ग्लेज लगाने में। ये तो मैंने चाकू से बना दिया था, दांत की चाकू आती है दांत वाली, उससे मैंने ग्लेज चढ़ाया था क्योंकि कंघी लग नहीं पाती, छोटी होती है तो उससे केक थोड़ा सा ख़राब हो जाता है, इसलिए मैंने कंघी उस चाकू का इस्तेमाल किया था। अब यहाँ पे मैंने एक स्टार नोजल आता है छोटा, तो उसको मैंने लिया है और बॉर्डर कर रहा हूँ डॉट डॉट करके साइड में, और ऊपर भी ऐसे ही डॉट डॉट करके पूरा केक पे बॉर्डर करना है। केक का फिनिशिंग और लुक अच्छा आ जाए, सिक्स नंबर दिखना चाहिए इसलिए। और यहाँ पे मैंने इसको ज़ीरो बना दिया है, देखिए कितना अच्छा लग रहा है केक। और ये मैंने ऊपर ऊपर का बॉर्डर उसी उसी नोजल से डॉट डॉट कर रहा हूँ। देखिए दोस्तों, जैसा कि मैंने पहले बताया था, आप लोग वीडियो में एंड तक देख, देखते रहिए, बहुत ही अच्छा लगेगा केक। और ये देखिए डॉट डॉट कर दिया मैंने पूरे केक पर। तो दोस्तों केक कैसा लगा आप लोग वीडियो में एंड तक देखने के बाद ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में एक बार। और केक मेरा रेडी हो चुका है फाइनली। तो कैसा लगा केक आप लोग एक बार ज़रूर देखें। और चैनल पे आने के लिए thank you. मेरा वीडियो शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें।